अब गूर्णिंग क्लास सेबन हम लोग चेप्टर वन जैक देख रहे थे हिस्टरी में तो लगबग पूरा चेप्टर फिनिस हो गया था बस रह गया था सॉर्चेज अफिस्टरी का एक्जामपल्स तो पिछले टॉपिक में पिछले वीडियो क्लिप में जो आपका प्लेलि सबसे पहले हम चलते हैं archaeological source की बात कर लेते हैं archaeological sources में major होता है monuments कोईंस भी होते हैं बढ़ मोनुमेंट की बात करते हैं तो medieval period के time में कितने प्रकार के monuments इंडिया में बनायागा जो famous था और जो source का काम भी किया तो famous है इसमें सबसे पहला ताजमहल और फतेहपूर और शिकरी आगरा में दूसरा है दिल्ली का रेड़ फोर्ट तीसरा है तंजाउर का साउथ इंडिया में ब्रिदेश्वर टिंपल तो ऐसे और भी बहुत सारे source है बट यह famous है मेडाइवल पिरियड का monuments के रूप में उसके बाद चलते हैं हम इंस्कृप्शं में तो वाट मेंस इंस्कृप्शं एंस्कृप्शं मतलब क्या होता डरीटें रिकेर्ड रिकॉर्ड ऑन दा हाइड सर्फेस और बॉल अफ एनी monuments किसी भी दिवाल पे या heart surface पे जो engraved किया हुआ रहा रहता है लिखा हुआ रहता है उस term को उसे कहा जाता है inscriptions तो बहुत सारे inscriptions भी medieval class के मिले medieval लिखा हुआ जैसे कहां कहां मिला example red fort के walls पे मिला ताज महल के walls पे मिला और फतेहपूर सिक्री के पे मिला और बहुत सारे राजपूर का जो पैलेस था महल था उसकी दिवारों पे भी बहुत सारे inscriptions मिले हैं तो यह archaeological sources का अग्जाम तो था मेजर तो लिट्रेरी है समस्या तो लिट्रेरी में चलो सुरू करते हैं ट्रावलर्स का नाम और उसका साथ-साथ उसका बुक को लिखा गया अलबरुनी जो सेंट्रल एसिया से इंडिया आया था और उसने इंडिया का explain किया ऐसे और भी बहुत सारे travelers थे जैसे मुरको मुरको से सारी मुरको पोलो आया था बेनिस से निकोलो कांटी आया था इटली से डुराट बार बोशा डोमिंगो पेस यह बुर्तगाल से आया था इंग्लेंड से सर्थ होमस रो थे फ्रांसे बर्नियर और तवेनियर थे रस्या से अनास्टासी निटीकिन था तो यह सब ट्राबलर्स थे जो इंडिया आया और इंडिया में रहा और इन लोगों ने इंडिया का explain किया अब चलते हैं बायोग्रफीज की ओर चलते हैं तो बायोग्रफीज में सबसे फेमस बायोग्रफीज था उस समय का प्रित्वी राज रासो चंदवरदाई ने लिखा था जिसमें प्रित्वी राज चोहान का explain था दूसरा हुमायो नामा जिसे गुल बदन बेगम ने लिखा जो मुगल इंपरियर था तिसरा अकवर नामा फुतुहात फिरोध साही बावर का बावर नामा और इंपरर जहांगिर का तुजुक जहांगिरी इसके अलावा एक और टापिक है क्रॉनिकल्स क्रॉनिकल्स मतलब कहते हैं कि इवेंट्स को राजा का सारे इवेंट्स को क्रॉनिकल बाइज इवेंट्ट वाइज एक्स्प बताता है दूसरा जिया ओद्दीन बर्णी का तारीक अफिरोध साही जो दिल्ली सल्तनत के सुल्तानों को explain करता है तीसरा था तारीक अफ फरिस्ता फरिस्ता ने explain किया देली सुल्तान के हिस्ट्री को explain किया इसने भी इसी तरह से और भी है तुगलक नामा है और खाजिनुल फुदूहा फुदूह जिसे अमीर खुसरो ने लिखा जिसमें खल्जी और तुगलक के समय को explain किया गया तो यह हिस्ट्री का चेप्टर को इनका यही सारा पॉइंट्स हम लोग अगले वीडियो क्लिप में आपके लिए अगला चेप्टर लेके आएंगे और अब प्रयास करेंगे कि इस प्रकार से वीडियो आपके लिए ना बनाए अब डायरेक्ट जैसे स्कूल क्लास कोचिंग बगारा में पढ़ाते हैं सेम वैसा ही आपका बोर्ड पर एक्स्प्लेइन करेंगे टॉपिक को और ज्यादा से ज्यादा टॉपिक कवर करने का प्रयास करेंगे देन डैट अल फूर टुदेए